दोस्तों आप सभी ने internet of things के बारे में सुना होगा और हम सभी क्योंकि internet users हैं तो ऐसे नहीं को लगता है कि यार यह चीज क्या है internet of things इसके बारे में जाना दो बहुत ही ज़रूरी है तो आप यह वीडियो देखते रही है और आज मैं आपसे internet of things के बारे में ही बात करने वाला हूँ नमश्कार दोस्तों मेरा नाम है गौरव आप देखरें है technical guru जी चले शुरू करते हैं दोस्तों आप सोचके देखिए कि आज की डेट में आपके घर में ऐसे कितने devices जो internet से connected है आपका एक main router हो गया है आपके सभी mobile phones हो गए है उसके अलावा आपके घर में जो भी laptops tablets हैं वो सभी हो गए है और उसके अलावा हो सकता है आपके घर में काफी सारे smart devices होंगे जैसे कि for example streaming dongle जैसके chromecast या for example एक temperature monitor तो ये सभी चीजे internet से connected हो सकता है आपका security system जो अगर आपने लगाए को CCTV camera वो भी internet से connected हो तो ऐसे में आज की date में हम day by day ऐसे नए devices को use करना start कर चुके हैं जो कहीं न कहीं internet से connected होते हैं अब internet of things basically क्या है कि इनी सब devices का जो internet से जुड़े हैं उनी का combination है उनी का एक परिवार है और उनी का एक system में जिसको हम बोलते हैं internet of things अब internet देखे normal तो यह होता है कि आप उन्हें phone में Google खोल लीजिए YouTube खोल लीजिए Facebook चला लीजिए तो ये internet तो है ही है इसके अलवा जो internet of things है वो काफी smart feature होगा जिससे devices अपने आप बाते करेंगे अ अपने आप आपके अच्छे के लिए अपना काम करेंगे और सारा काम automatic करते हुए internet के थुरू बड़े आराम से communicate करते हुए आपने सारे काम को कर पाएंगे मैं आपको एक छोटाता example देता हूँ अगर आपको समझ में आएगा ता आप मुझे बताईएगा for example एक car है और car मे ये location पर accident हो गया है और आप please यहाँ पर ambulance को भेज़ दीजिए और आप यहाँ पर police को भेज़ दीजिए अगर in case any kind of criminal activity है तो ऐसे में internet of things पर आपको कुछ नहीं करना पड़ा direct आपकी car से message गया और वो अपने आप जो ambulance थी या जो भी police station था आप वहाँ पर भी ऐसा device लगा ह हैं आपके घर की जो shades हैं वहाँ पर भी आपने उनको खुला छोड़ दिया आपने बंदी किया है तो ऐसे devices हैं अगर वो आपस में community करते हैं और वो यह देखते हैं कि आपके घर में कोई भी activity नहीं है कोई भी हलचल नहीं है इसका मतलब आप घर पे नहीं है और ऐसा करने क में इसका potential 1% तक भी नहीं पहुँच पाए हैं मुझे उम्मीद है कि आइनले दुनों में इसको आगे बहुत तेजी से बढ़ते हुए देखेंगे लेकिन फिलहाल के लिए तो यह सपने से कम नहीं है कि इसकी possibilities कितनी कितनी जादा हो सकती है जैसे कि एक car अगर आप चलाते कम है और आप इसको प्लीज गराज में लेकि आगे ठीक कर वा लिजिए तो ऐसे केस में बहुत ही इंट्रस्टिंग होगी आपको कुछ नहीं करना पड़ रहा है आपके गाड़ी डिरेक्ली कम्यूनिकेट कर रही है मैनुफेक्टर से और बड़े ही आराम से आपको जो बह सकता है और मुझे उम्मीद है कि जब फ्यूचर में आएगा तो हम सभी के लाइफ को काफी इजी बना देगा दोस्तों अभी के लिए इतना ही देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद मुझे उम्मीद है को पसंद आया होगा अगर आपका कोभी सवाल और सुज बंदे मात्रा